हेलो माई फ्रेंड मैं हूँ भीश मनारायड और मैं आपका FLP की धाइड़ी इस YouTube चैनल पे वेलकम करता हूँ जैसा आप अब स्क्रीन पे देख पा रहे हो स्क्रीन पे लिखा है आप कौन सा toothpaste यूज करते हो क्योंकि आज जो discussion होगा वो toothpaste पे होगा इन में से बहुत सारे ऐसे ब्रैंड है जिस ब्रैंड का यूज आप करते आ रहे होंगे या वो ब्रैंड कोल गेट हो या क्लोज अप हो जो paste के पीछे लिखा होता है क्या आपने पढ़ने की कभी कोशिश की है अगर नहीं पढ़ा है तो इस वीडियो को देखे और आज हम और आप मिलके एक साथ पढ़ते हैं देखिए ध्यान से आप इस वीडियो पे direction for use में क्या लिखा है ये Colgate brand के बारे में बताया जा रहा है क ये brushed throughly at least twice a day or as directed by a dentist or physician ठीक है यहां तक सब कुछ अच्छा है आगे देखेंगे क्या लिखा है Children under six years of age should have adult supervision and used only a pea-sized amount do not shallow मतलब छे साल से कम उम्र के जो बच्चे हैं वो बड़ी के देख रेख में इस पेस्ट का प्रियोग करेंगे pea-sized amount मतर के दाने के बराबर का amount लेंगे और निगलना मना है आखिर क्यों छे साल के बच्चे के लिए ऐसी warning पेस्ट के पीछे लिखी गई है हो सकता है जब आप इस वीडियो को देख रहे हो आपने आज तक नहीं देखा होगा अपने पेस्ट के पीछे ये warning तो इस वीडियो को आप यहीं पे pause कीजिए अपने वाश्रूम में जाईए बात्रूम में जाईए और जो पेस्ट आप यूज करते हैं उसके पीछे पलटके पढ़िए देखिए ये बात लिखी हुई है कि नहीं अगर आपको हाँ पे बात लिखी हुई सही नजर आए तो फिर इस वीडियो को continue कर सकते हैं बहराल हम आगे बढ़ते हैं और आगे और जानकारी को बढ़ाते हैं यह पैपसोडेंट का है इसके लेवल के पीछे भी आप देख सकते हैं इस बात शब्दों को बदल के लिख दिया गया है यानि पैपसोडेंट भी कह रहा है कि छे साथ से कम उम्रे के बच्चों को यह पेस्ट यूज बड़े के देखरेक में करना है निगलना मना है जो कोल्गेट पे लिखा है आगे देखते हैं यह बहुत ही popular brand है और इस brand के अ बहुत आजकल चर्चा में आ गया और यह brand का नाम है Sensodyne इस पे अगर direction for use को अगर आप पढ़ो तो इस पे लिखा है brush thoroughly at least twice a day और as directed by a dentist or physician ठीक है आगे देखो children under 12 years of age used only on the advice of a dentist or doctor मतलब आप समझो 12 साल के बच्चों को यह use करने के लिए जब तक डेंटिस्ट न बोले तब तक उनकी advice के बिना इसको use नहीं करना है यानि 12 साल के बच्चे के लिए से कम उम्र के बच्चे के लिए यह बहुत ही खतरनाक है तो क्या यह 12 साल से ज़ादा उम्र के बिक्ति के लिए क्या यह खतरनाक नहीं हो सकता है slow poison की तरह काम नहीं कर सकता है तो आखिर आप समझो आप सुबह सुबह उठते हो और जैसे ही सुबह सुबह उठते हो आप अपने मुह में खाली पेट में इन जैसे chemicals harmful chemicals को अपने शरीर के अंदर डालते हो जो आने वाले शर्मे में आपके शरीर को खड़ाप करने के लिए काफी है और बहुत कुछ आपको damage कर सकता है reason क्या है reason यह है कि इन सारे paste के अंदर harmful chemicals पाय जाते है जिसमें सबसे harmful chemical है उसका नाम है fluoride और दूसरा less harmful है daties calcium carbonate इसको समझते है fluoride क्या है fluoride एक तरह से chemical है जो कहा जाता है कि यह cavity को prevent करने के लिए tooth face के अंदर डाला गया है बट इसका कुछ अलग ही मतलब है अलग मतलब क्या है यह skeletal fluorides कर सकता है यानि की fluoride के जादा प्रियोग से बच्चों की हड़िया कमजोर हो सकती है बड़ों की हड़िया कमजोर हो सकती है fluoride का यह side effect है दूसरा क्या कर सक थराइट की problem का risk है और क्या है neurological problems का risk यानि नसो से जुरी हुई समस्या का भी risk है fluoride की वजह से जो paste के अंदर है और क्या कर सकता है यह acne pimples कर सकता है skin से जुरी हुई कोई भी समस्या कर सकता है energy को down कर सकता है reproductive issues को बढ़ा सकता है और mitochondria toxins मतलब की mitochondria toxins कहने का मतलब है कि इसमें liver fatty हो जाता है इसमें आपका pancreas fatty हो जाता है तो यह इतनी सारी समस्याओं को fluoride बढ़ा सकता है और अगर आप और research करना चाहते हो कि यह fluoride क्या क्या खड़ाब कर सकता है जो आपके toothpaste में पाया जाता है तो आप कुछ मत करो आप सिर्फ Google में type करो side effects of fluoride बस आपने यह Google में type कर है side effects of fluoride in toothpaste Google आपको बहुत बड़े-बड़े research papers लाके देगा जिससे आपको पता लगे है कि जो toothpaste आप यूज कर रहे हो वो एक slow poison है जो कितना कुछ काम खड़ाब कर सकता है अभी हमने थोड़ी देर पहले क्या कहा था कि इसमें एक harmful दूसरा chemical क्या है calcium carbonate अब calcium carbonate जो toothpaste में प high chloride and aluminium hydroglide can erode tooth inamil over time तो कहने का मतलब है कि जो toothpaste के में जो calcium carbonate पाए जाता है वो calcium carbonate जो दातों पे जब उसकी घिसाई होती है तो हमारे दातों के उपर जो outer layer है that is called inamil ये inamil की layer हट जाती है और जब inamil की layer जो protective layer दातों की उपर से हट जाती है तो लोगों को sensitivity की problem शुरूँ होती है sensitivity की problem कहने से मतलब है कि जैसे ही कोई आप ठंडी चीज़ खाऊगे दातों में बहुत तेज जंजनाहाट महसूस होगी जैसी कोई मीठी चीज़ खाऊगे दातों में तेज जंजनाहाट महसूस होगी क्यों क्योंकि calcium carbonate ने आपने paste use कर ते करते आपके दातों के ऊपर के इनामिल को घिस दिया और वो हट गया और दातों में ये तकलिफ चालू होगी अब दातों के पर कोई भी खटा चीज जाएगा कोई भी गर्म चीज जाएगी कोई भी ठंडी चीज जाएगी दातों के अंदर तकलिफ शुरू होगी जिसकी वज़े से आप क्या करते हो आप paste change करते हो और paste change करके आप sensor dine की तरफ जाते हो लेकिन जब आप sensor dine की तरफ जाते हो तो sensor dine में कितना ही hyzerious chemical है कि इसे 12 साल के बच्चे को भी मना किया गया है तो फिर अब आपको सोचने की जरूरत है कि एक सही paste लेना आपके लिए कितना जरूरी है और मैं अगर आप से कहूं कि एक बहुत ही सही paste है जो आपके दातों की sensitivity को भी खत्म करेगा जो mouth के ulcer को भी खत्म करेगा जो gum bleeding हो फून आ रहा है और जिंजिवाइटिस नाम का bacteria जो mouth में develop हो रहा है उसको भी खत्म करेगा ब्रैद बित जो मुह से बदबू आ रही है उसको भी खत्म करेगा आपकी दातों को सफेद भी करेगा प्लैक से भी fight करेगा और सबसे बड़ी चीज 100% safe है चिल्डरिन के लिए जो छे साल से कम उम्र के बच्चे है अकर वो paste मिल जा है तो कैसा रहेगा और वो paste है आपके सामने forever bright tooth cell with aloe vera and be propolis और सबसे बड़ी लाइन fluoride free इसके अंदर कोई fluoride की मात्रा नहीं दी गई है इसके अंदर क्या है इसके अंदर aloe vera है और दूसरा major ingredient क्या है be propolis aloe vera की जितनी खूबिया है ना जो हम सभी जानते है वो सारी की सारी खूबिया इसके अंदर पाई जाती है first thing be propolis क्या है be propolis जो मधुमक्खी का छत्ता होता है जो मधुमक्खी की हैव्स होती है उसके अंदर यह be propolis पाई जाता है और बहुत सारे research ने ये बताया है कि be propolis वर्ड का best natural antibiotic है natural antibiotic है तो ये दातों की हर प्रकार की समस्याओं के लिए ये हमारा product forever bright to sell बहुत शानदार है अब आप कहोगे कि अच्छा सभी paste का back side दिखाया अपने paste का भी back side दिखाओ क्योंकि सब के बारे में दिखा दिखा के बता रहे थे तो ये है हमारे paste का back side जो मैंने अपने camera से photo की स for a healthy looking smile do not use if seal is cut broken or missing मतलब यहां पे कहीं भी आपको यह लिखा हुआ नहीं दिखेगा कि 6 साल से कम उम्र के बच्चे को यह paste मना हो और यह product कहां का है यह product है made in USA right तो इंडिया में भी बना हुआ नहीं है made in USA है वहां के जो सक्त कानून होते हैं और वहां की जो best technology होती है उसके अंडर यह product त्यार हुआ है world का best toothpaste है जो अगर 6 साल से कम उम्र के बच्चे कहते हैं 6 साल से कम उम्र के बच्चे अगर इस paste को निगल जाए तो कोई तकलीफ नहीं है क्योंकि अगर यह मुह में है तो दात का फैदा पेट में गया तो आत का फैदा क्योंकि इस paste के अंदर पा research हुई है और यहां पर मैंने एक research paper आपके सामने रखा है मैं इस research paper का link आपको description में डाल दूँगा आप देख सकते हो और यहां जो aloe vera का बना हुआ paste है इसके बारे में यहां पर बताए गया aloe barbatensis miller जो की aloe vera का best 400 में से प्रकार की प्रजातियों में से best प्रजाती होत जो मुझे बहुत अच्छी लगी और वो चीज़ यहां पर यह लिखी हुई है कि aloe vera के अंदर कुछ natural anthracurones होते हैं इस plant के अंदर जिसकी वजह से यह क्या provide करता है enalgiesic effect enalgiesic effect मतलब यह दर्द निवारक भी है यह antibacterial भी है यह antifungal भी है यह antivital activity भी इसके अंदर है इस की वजह से यह cleansing बहुत अच्छा करता है और antiseptic properties से बढ़ा हुआ है अब अगर इन सारे properties की वजह से यह जो toothpaste है इसके इतने सारे फैदे जो आप अपनी screen पे देख पा रहे हो अभी इसका क्या-क्या फैदा है इसका सबसे पहला फैदा यह है कि यह आपके gum bleeding को mouth ulcer को खत्म क रही है इसको toothpaste की तरह यूज के यह बहुत अच्छा life करेगा जो smoking करता हो smoking करने से जिनकी lips में darkness आ गई है वहां पी इसको apply करवाई इस paste को बहुत अच्छा काम करेगा जिनको कफ होती है खासी हो रही है वो इसको अपने गले में लगाए अच्छा फैदा करेगा जिनको pimples आ रहा है तो pimples आ रहा है pimples के उपर इसको लगाईए वहां भी काम करेगा common cold है वहां पे गर्म पानी में डालके इनको inhale करवाईए जो भाफ आता है उसको inhale करवाईए वहां भी यह paste बहुत अच्छा काम करेगा headache है सर में दर्द है इस paste को सर के उस दर्द वाले हिस्से में लगाईए यह paste वहां भी काम करेगा आप बोलेंगे यह एक दांत धोने वाला paste इतना कुछ काम क्यों कर रहा है तो आपको मैं समझाओ क्योंकि मैंने जो अभी यह research paper बतला था इस research paper में लिखा हुआ है कि aloe vera के अंदर कुछ anthraconans property है जिसकी जैसे इनालजेसिक है और इना कर लिया वहां उस affected area में paste लगाईए यह काम करेगा skin जल जाए मतलू सपोज अगर किसी को कहीं पर ने skin जल जाए तो तुरंत इस paste को लगाईए पफोले नहीं होने देगा अगर किसी का cut जाए इस paste को वहां लगाईए यह blood को रोग देगा यह सारे फैदे जो मैं आपको बत किया और सबको इसका लाव मिला है skin की बर्निंग हो गया हो गाओ हो गया वहां इसे लगाईए काम करेगा तो इसके बहुत सारे फैदे इवन लोगों ने पाइल्स तक में इसको अप्लाई एक्स्टरनेली अप्लाई करके इसके benefits लिए skin की disease में लोगों एक्स्टरनेली अप फैदे भी आपको दे सकता है तो एक यह ट्यूब अगर आप लेते हो और एक ट्यूब आप यूज करते हो तो सिर्फ एक ट्यूब यह दातों के लिए घर में आपके लिए first act kit की तरह भी है और बहुत शानदा results देता है तो अब तक की वीडियो अगर आपको अच्छे लग के तो लाइक कीजिए इसे शेयर कीजिए अपने उन दोस्तों से जिनको इस वीडियो की जरूरत है जिनको इस पेस्ट के बारे में जानने की जरूरत है और मेरे इस FLP की डाइडी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थांक्यू वेरी मुच